अभी तक राजनीतिक युद्ध में लेखराज यादव का नाम बीच में था, जिसको लेकर सपा के दिग्गज नेता दीपनारायण सिंह यादव व अन्य नेताओं सहित झांसी के पत्रकार तक को जेल भेज दिया गया। लेकिन अब जो मुकदमा दर्ज हुआ है, उसमें दो नेताओं की राजनीतिक लड़ाई खुलकर सामने आ गई है। दरअसल गरौठा विधायक जवाहर राजपूत ने पूर्व गरौठा विधायक पर उनके और उनके पुत्र की हत्या के षड्यंत्र का आरोप लगा दिया है। इस मामले में पूर्व विधायक दीपनारायण सिंह यादव व सपा नेता सज्जन यादव के खिलाफ प्रेमनगर थाने में मुकदमा दर्ज किया गया है और इस मामले में सज्जन यादव को पुलिस गिरफ्तार भी कर चुकी है। आपको बता दें कि अभी तक तकरीबन एक दर्जन से अधिक लोगों को लेखराज सिंह यादव को भगाने के षड्यंत्र के मामले में गिरफ्तार किया गया था। राजनीतिक जानकार भी सकते में थे कि आखिर दीपक ने लेखराज को छुड़ाने का प्रयास क्यों किया, लेकिन अब जो कार्रवाई पुलिस ने की है और जिस शिकायती पत्र के आधार पर कार्रवाई की गई है, उससे अब कहीं ना कहीं यह राजनीतिक लड़ाई वर्तमान गरौठा विधायक जवाहर राजपूत और पूर्व गरौठा विधायक दीप नारायण यादव के बीच खुलकर सामने आ गई है। दरअसल गरौठा विधायक जवाहर राजपूत द्वारा एक शिकायती पत्र पुलिस उप महानिरीक्षक को दिया गया है, जिसमें उनके और उनके पुत्र राहुल राजपूत की हत्या का षड्यंत्र रचने का आरोप दीपक उर्फ दीपनारायण सिंह यादव पर लगाया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार शिकायती पत्र में गरौठा विधायक ने अपने और अपने पुत्र राहुल राजपूत की सुरक्षा की मांग की है। उन्होंने बताया है कि उन्हें एक रजिस्टर्ड डाक का लिफाफा प्राप्त हुआ था, जिसमें गरौठा के आड़ी सड़क पर रहने वाले रविंद्र राजपूत द्वारा उन्हें अवगत कराया गया था कि उनकी जान को खतरा है। उन्होंने पत्र में उल्लेख किया है कि उन्हें जान से मारने की साजिश पूर्व विधायक दीप नारायण सिंह यादव के द्वारा रची जा रही है और उनके इशारे पर काम करने वाले सज्जन सिंह यादव, जो झांसी के पुलिया नंबर नौ पर रहते हैं, उनके द्वारा हत्या की सुपारी कुछ लोगों को दी गई है। पत्र में लिखा है कि 28 नौ 2022 को रात 11 बजे सीसीटीवी कैमरे में कैद घटना में गरौठा विधायक जवाहर व उनके पुत्र राहुल को जान से मारने की साजिश रची जा रही थी। इसके लिए सज्जन सिंह यादव के द्वारा हरियाणा से शूटर बुलवाए गए हैं, जिसमें पांच लाख रुपए की सुपारी दी गई है। साथ ही इस कार्य के लिए एडवांस में एक लाख रुपए भी पहुंचा दिए गए हैं। जवाहर राजपूत ने शिकायती पत्र में कहा है कि अगर उनको और उनके पुत्र अथवा परिवार के किसी भी सदस्य को हानि पहुंचती है तो उसके लिए शासन और प्रशासन जिम्मेदार होगा। इस प्रार्थना पत्र में जांच कराकर जवाहर राजपूत ने अपने और अपने परिवार की सुरक्षा बढ़ाए जाने की मांग उठाई है। आपको बताते चले कि अभी तक लेखराज सिंह यादव को भगाने के मामले में पहले ही मामला गरमाया हुआ था, जिसमें पुलिस पहले ही दीप नारायण सिंह यादव के साथ कई अन्य सपा नेताओं को गिरफ्तार कर चुकी थी।
जो सभी जेल में हैं। वहीं अब जवाहर राजपूत की शिकायत के बाद सियासी पारा ऊपर चढ़ गया है। वहीं अब जवाहर राजपूत की शिकायत के बाद सियासी पारा ऊपर की तरफ चढ़ गया है। दरअसल झांसी पुलिस ने सपा नेता सज्जन सिंह यादव को कल ही गिरफ्तार कर लिया था। जल्दबाजी में रहने वाले कुछ पत्रकारों ने सज्जन सिंह यादव को भी लेखराज मामले से जोड़कर गिरफ्तार करना बताया था, लेकिन अब जब शिकायती पत्र सामने आया है तब जाकर स्पष्ट हो पाया है कि आखिर पुलिस ने सज्जन यादव को गिरफ्तार क्यों किया था। फिलहाल इस घटना से राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। झांसी से मोहम्मद साहब के साथ Ravi Parihar की रिपोर्ट।